मेरे सारे कंटेनर्स असेंबल हो गए। हे गुड़ी। ओ मेरा गुरु भूखा हो।
हरे कृष्णा, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी ठीक होंगे। मेरे ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। वैसे कुछ लोगों को मेरा नाम अभी नहीं मालूम है, पूछते हैं। मेरा नाम प्रतिभा है और देखिए नवरात्रि करीब आ रही है। पितृपक्ष में सफाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, इस चीज़ को लेके बहुत से लोगों को डाउट होता है। अमावस्या के दूसरे दिन से ही नवरात्रि लग जाती है तो सफाई करना मजबूरी होती है, लेकिन श्राद्ध पूजा हो जाने के बाद फ़िलहाल मैं सफाई कर लेती हूँ, क्योंकि रोज़ नहाते हैं तो सफाई करने में क्या प्रॉब्लम है। और मैं क्योंकि नौ दिन व्रत रखती हूँ, माँ दुर्गा का नौ दिन उपवास करती हूँ, तो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है कि मेरा किचन, मेरा घर पूरा शुद्ध हो। इसी बहाने दिवाली की सफाई भी लगे हाथ हो जाती है। तो अभी मैं जा रही हूँ सारे कंटेनर्स वगैरह खाली करके क्लीन करने। प्लास्टिक के हैं, अभी कैबिनेट्स बना नहीं है मेरे किचन में, कैबिनेट्स नहीं बने हैं तो ये डब्बे जल्दी गंदे हो जाते हैं। कुछ को खाली करूँगी और जो व्रत का फास्ट का जो सामान है वो इनमें भरूँगी। साफ़ कर लेते हैं, इनको धो लेते हैं। मैं माइक हटा दूँगी क्योंकि माइक जो है वो इनको साफ़ करने में डैमेज हो सकता है, तो मेरे वीडियो में बने रहिएगा।
दोपहर के ढाई बज रहे हैं और मेरी लाडो रानी और दोनों लाला को जो है मैं भोग लगा चुकी हूँ। अभी दोनों की पेट पूजा हो चुकी है तीनों की। अब मैं थोड़ा किचन विचन साफ़ करूँगी जब तक, तब तक पाँच बज जाएगा। फिर पाँच बजे मैं अगला भोग लगाऊँगी। देखिए मेरी राधा रानी ने आज अपना, अपनी मनपसंद का कलर पहना हुआ है और कितने प्यारी लग रही हैं आज। ये इनका फेवरेट कलर है, तो इसीलिए मैं इनके फेवरेट कलर को ध्यान रखती हूँ कि उनको ये ज़रूर पहनाऊँ। तो अब मैं जा रही हूँ अपने किचन की क्लीनिंग करने। सारे कंटेनर्स मैं अभी खाली करूँगी और फिर इनको साफ़ करूँगी। वैसे तो ये भी मैंने रिसेंटली साफ़ किए हैं, लेकिन नवरात्रि की वजह से दोबारा करने पड़ रहे हैं। प्लास्टिक के कंटेनर्स की शाइन जो है बहुत जल्दी चली जाती है, लेकिन क्योंकि मैं इनको रेगुलर क्लीन करती रहती हूँ इसलिए ये बहुत ज़्यादा गंदे नहीं हो पाते हैं। आज पूरा दिन मेरा kitchen cleaning में ही चला जाएगा और घर में सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है किचन को क्लीन करना, बट क्योंकि अभी मेरे किचन में बहुत सामान नहीं है तो ईज़िली हो जाता है और इस वजह से ठाकुर जी की सेवा कर पाना और अपने बच्चे को ध्यान देना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए मैंने ये दोपहर में करना प्रेफर किया।
मेरे किचन में प्याज लहसुन का प्रयोग नहीं होता है और ठाकुर जी को डेली भोग लगता है, इसलिए मेरे किचन में हर चीज़ शुद्ध हमेशा बनी रहती है। लेकिन क्योंकि जब नवरात्रि शुरू होती है ना तो मैं इस चीज़ का ध्यान रखती हूँ कि वो चीज़ पूरी तरह से शुद्ध हो, साफ़ हो और जो चीज़ें इधर उधर बिखरी हुई हैं वो भी मैनेज हो जाती हैं, इसलिए मैं नवरात्रि में सफ़ाई ज़रूर करती हूँ किचन की। नवरात्रि के व्रत मैं ठाकुर जी की सेवा से पहले ही कर रही हूँ, इसलिए ये त्यौहार मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। मेरी बच्ची सो रही थी तो किचन क्लीन करना आसान था, लेकिन अभी मेरी बच्ची के रोने की आवाज़ मुझे आई तो मैं देखने चली आई, देखी मेरी गुड़िया जाग गई है। तो सारा काम छोड़ के पहले मुझे इसको दूध पिलाना होगा तो मैं चली पहले इसके लिए मिल्क तैयार। अगर इसको मैं दूध पिला के फिट नहीं करूँगी ना तो ये मुझे काम नहीं करने देगी। सारे कंटेनर सोप से ही इजीली साफ़ हो चुके हैं और जब ये सूख जाएँगे तब इसमें मैं जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं वो फिल करूँगी दोबारा। और साढ़े तीन बजा है अभी, पाँच बजने में टाइम है, अभी भोग बनाने में टाइम है तो तब तक मैं अपनी बच्ची के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करूँगी क्योंकि वो जाग रही है, नहीं तो रोने लगेगी। अभी मेरी गुड़िया रानी खेल रही है, हालाँकि सोई नहीं है, तब तक मैं ये सारे कंटेनर्स फिल कर रही हूँ और जो ज़रूरी है उनको इसमें फिल करके रख दूँगी और कुछ कंटेनर्स व्रत के सामान के लिए खाली रखूँगी। लीजिए, मेरे सारे कंटेनर्स अच्छे से असेंबल हो गए हैं। अब ऑलमोस्ट साढ़े पाँच बज गया है, ठाकुर जी के भोग में देरी हो रही है तो अब मैं उनको शाम का जो भोग लगाती हूँ उसकी तैयारी कर रही हूँ। अभी मैं बेसन के हलवे का भोग लगाने जा रही हूँ तो बेसन का हलवा फटाफट तैयार कर रही हूँ। मेरी बच्ची को भी बेसन का हलवा बहुत ज़्यादा पसंद है तो इसीलिए मैं और इसको मन से बना रही हूँ। अभी मेरे किचन के टाइल्स साफ़ नहीं हुए हैं, पर क्योंकि इतना ज़्यादा टाइम लग गया है तो अब इसको मैं कल साफ़ करूँगी। चलिए टाइम पे रेडी हो गया गर्मा गर्म हलवा, क्योंकि भोग में काफ़ी देर लग, लग गई आज छः बज गया है ऑलमोस्ट, अब तो दिया बाती का टाइम हो रहा है। तो अब जा रही हूँ ठाकुर जी को भोग लगा दूँ अपनी लाडो रानी को। ये हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और आज का जो मेरा पूरा दिन था बहुत हेक्टिक रहा और इस इस हेक्टिक डे के बीच मैंने अपने ठाकुर जी की कैसे सेवा कर पाई है मैं ही जानती हूँ, साथ में अपनी बच्ची को भी कैसे संभाला है मैं बता नहीं सकती। वीडियो में तो ये सब चीज़ें बड़ी आसान लगती हैं, पर जब बीतती है तो पता चलता है। तो फिर आप लोग भी अपनी नवरात्रि की तैयारी हम श्योर शुरू कर चुके होंगे, तो अपना ध्यान रखिए। हरे कृष्णा।